नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। अश्विनी, मघा, मूल, अश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती ये छह नक्षत्र गंडमूल नक्षत्र कहलाते हैं। जब कोई बालक इनमें से किसी भी नक्षत्र में जन्म लेता है तो उसकी शांति पूजा कराई जाती है। बच्चे के जन्म से सत्ताईसवें दिन जब उसका जन्म नक्षत्र आता है तब शांति पूजा कराई जा सकती है। लेकिन अगर किसी कारणवश गंडमूल नक्षत्र की शांति पूजा ना कराई जा सके तब बच्चे के जन्मदिन के आसपास ये पूजा करा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि October 2024 में गंडमूल नक्षत्र की तिथियां क्या रहेंगी, दिन दिनांक व नक्षत्र क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी गंडमूल नक्षत्र की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। October 2024 में गंडमूल नक्षत्र की तिथियां इस प्रकार रहेंगी। गंडमूल नक्षत्र का आरंभ होगा 8 October 2024 दिन मंगलवार को सुबह दो बजकर पच्चीस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा। अंत होगा 10 October 2024 दिन गुरुवार को सुबह पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर, नक्षत्र रहेगा मूल। इसके बाद गंडमूल नक्षत्र का आरंभ होगा 16 October 2024 दिन बुधवार को शाम की सात बजकर अट्ठारह मिनट पर, नक्षत्र रहेगा रेवती और अंत होगा 18 October 2024 दिन शुक्रवार को दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा अश्विनी। इसके बाद गंडमूल नक्षत्र का आरंभ होगा 25 October 2024 दिन शुक्रवार को सुबह सात बजकर चालीस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा श्लेषा। अंत होगा 27 October 2024 दिन रविवार को दोपहर बारह बजकर चौबीस मिनट पर, नक्षत्र रहेगा मघा। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।